हेलो स्टूडेंट्स तो एक महत्वपूर्ण खबर देखते हैं। RMS कम्पनी के निदेशक को राहत हाई कोर्ट से मिली शॉर्ट टर्म जमानत, ठीक है। तो ये वही RMS कम्पनी है जिसने स्नातक स्तरीय परीक्षा का पेपर करवाया था, यानी कि वीडियो भर्ती। और ये पेपर जो है इसी कंपनी में छपा था, जो ये कंपनी जो है ये लखनऊ में है, ठीक है। और इसके जो निदेशक हैं राजेश कुमार चौहान, इनको 27 अगस्त 2022 को गिरफ्तार किया गया था। तो इनकी सुनवाई हुई और वेकेशन जज न्यायमूर्ति शरद कुमार शर्मा की एकल पीठ में हुई थी, ठीक है। और 27 अगस्त को तो इनको गिरफ्तार किया गया था और आज इनको जो है शॉर्ट टर्म जमानत दे दी गई है, ठीक है, हाई कोर्ट के द्वारा। तो जो कि बहुत ही गलत बात है, क्योंकि कितने अधिक छात्र इस घोटाले के कारण प्रभावित हुए हैं, कितने ऐसे मेहनती छात्र थे जिन्हें ज्वाइनिंग नहीं मिल पाई इस भर्ती में परीक्षा पास करने के बावजूद, कितने ऐसे थे जो कुछ अंकों के कारण रह गए या परीक्षा में जो नकल है उसका शिकार हो गए, उसकी गलतियों का खामियाजा भुगता। तो इनके ऊपर तो सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए थी और इनको ये इनका जो अपराध है वो जमानत के लायक नहीं है, ठीक है। तो जो लिखा गया है कि शॉर्ट टर्म जमानत मानवता के आधार पर पत्नी के उपचार के लिए दी गई है, तो ऐसे जो अपराधी हैं इस स्तर के वो इस लायक नहीं है कि उनको मानवता के आधार पर कोई जमानत दी जाए, ठीक है। इस प्रकार के अपराध में क्या है कि ये इस व्यक्ति के अपराध से कोई एक व्यक्ति, ठीक है, प्रभावित नहीं हो रहा है, ये हो रहा है पूरा बहुत बड़े स्तर पे जितने छात्रों द्वारा वो परीक्षा अच्छे से दी गई थी, जो उसमें चयनित भी हुए थे, उन सभी का भविष्य। और उसके साथ साथ वीडियो परीक्षा के बाद से तो उत्तराखंड में लगभग हर परीक्षा ही उससे प्रभावित हुई है। उससे आगे पीछे की जो भी परीक्षाएँ थी, या तो वो उनको खतरा आया या वो उनमें भी नकल पाई गई, या फिर वो लेट हुई हैं या फिर कैंसिल हुई हैं, कुछ ना कुछ उसमें भी हुआ है। तो ऐसे ऐसों को अगर, ऐसे अपराधियों को अगर हम मानवता के आधार पर जमानत देंगे तो कैसे काम चलेगा। तो ये बहुत ही जो है गलत कदम है, ठीक है। धीरे धीरे सभी जो अपराधी हैं वो कोई ना कोई, हाकम सिंह के भी बारे में मैंने पढ़ा था कि उन्हें भी जमानत दे दी गई। तो जो है ये गलत बात है बिल्कुल, और ऐसा होना नहीं चाहिए उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड का यही दुर्भाग्य हो रहा है कि जो मेहनती हैं अभ्यर्थी होते हैं, जो मेहनत से पढ़ाई कर रहे हैं छात्र, वही बार बार भुगत रहे हैं और गलत काम करने वाला अपना बाहर निकल जाता है धीरे धीरे।